नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप? आज हम बात करने वाले हैं अंगूर की, Grape Cultivation की। इसकी बेसिक से लेकर के डिटेल तक की जो भी जानकारी है वो हम आपको बताएंगे। अगर आपके पास अंगूर हैं, वैसे तो अंगूर का मौसम चल रहा है, बाजार में भरमार है अंगूर की, काफ़ी सस्ते भी बिक रहे हैं, ले आइए और खाना शुरू कर दीजिए और साथ में लेक्चर भी देखिए, डबल आनंद आपको आएंगे। बेसिक से शुरू करें। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर बॉटनिकल नेम की। सिंपल सा है, बिटिस बिनीफेरा। जैसा बॉटनिकल नेम है वैसी ही इसकी फैमिली है बिटेसी। ओरिजिन की अगर बात की जाए तो वो है Black Sea to Caspian Sea. अब ये क्या बात हुई, एक समुद्र को दूसरे समुद्र से जोड़ दिया। ये दो दो समुद्र आप देख रहे हो, ब्लैक सी से लेकर के कैस्पियन सी तक काफ़ी सारे देश इसके बीच में आ जाते हैं। मेजर यहाँ पर है रशिया, जॉर्जिया और अर्मेनिया। तो आप कह सकते हो कि ये तीनों देश ओरिजिन है अंगूर का। लेकिन किताबों की अगर बात की जाए तो वहाँ पर Black Sea to Caspian Sea ही दिया है, तो आप इसी को याद रखिएगा। क्रोमोसोम नंबर की बात की जाए तो वो है two N equals to twenty eight. अब यहाँ से आप काम की बात सुनिए, ये two N sorry two N equals to thirty eight, ना कि ट्वेंटी एट। अब ये जो थर्टी एट है ये एक नॉर्मल डिप्लॉयड है। कैसा है भाई? डिप्लॉयड है। अब ये बात सुनते ही कई लोगों के दिमाग में एक बात आ जाएगी। क्या बात आ जाएगी कि सर अगर ये डिप्लॉयड है तो इसमें सीड क्यों नहीं बनता? अंगूर में तो सीड होता ही नहीं है। अंगूर कैसा होता है भाई? सीडलेस होता है, उसमें तो सीड ही नहीं है। और आप कह रहे हो कि सर ये डिप्लॉयड है, नॉर्मल डिप्लॉयड है, फिर तो इसमें सीड बनना चाहिए। तो सबसे पहली बात, कौन कहता है कि अंगूर में सीड नहीं होते? अंगूर में सीड होते हैं, एक नहीं अंगूर में चार चार सीड होते हैं। अंगूर का जो फ्रूट है ना उसको बेरी कहा जाता है, जो कि मल्टी सीडेड होता है। एक बेरी के अंदर जनरली चार सीड पाए जाते हैं। सोचो ये एक छोटी सी, ये एक बेरी हो गई, इसके अंदर आपको चार सीड तक मिल जाएंगे। अब आप कहोगे सर कैसी बात कर रहे हो, मतलब हमको ही बना रहे हो, कुछ तो भी बोले जा रहे हो, हमने क्या अंगूर नहीं खाए? मार्केट में भरमार है अंगूर की, आज ही खाए हैं हमने एक किलो, और अंगूर में हमें कहीं सीड नज़र नहीं आया, आपको सीड कहाँ से नज़र आ गया? वो भी चार चार सीड आपको नज़र आ गए। तो सुनो, अंगूर में सीड होते हैं। देखो सीड का डेवलपमेंट कैसे होता है ये बात आप सभी जानते हैं। पहले फर्टिलाइजेशन होता है, उसके बाद जो जाइगोट बनेगा उससे एम्ब्रियो बन जाएगा, और जो एम्ब्रियो है उसके ऊपर एक कोटिंग रहती है जिसको इंटेगुमेंट कहते हैं। वही इंटेगुमेंट कवरिंग बनाता है जिसको हम लोग सीड कोट कहते हैं, जो यूजुअली हार्ड होती है। जितने भी हम फ्रूट देखेंगे जिनमें सीड जो होते हैं उनके ऊपर एक कवरिंग होती है जो एम्ब्रियो को कवर करती है, जिसको सीड कोट कहा जाता है, जो हार्ड होता है, जो हमें महसूस होता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि यहाँ पर एक प्रकार की पार्थिनोकार्पी पाई जाती है, और वो पार्थिनोकार्पी कौन सी है? स्टेनोस्पर्मोपार्थिनोकार्पी। स्टेनोस्पर्मोकार्पी ये इसके अंदर पाई जाती है। इसमें क्या होता है भाई? इनकम्प्लीट डेवलपमेंट होता है सीड का, एक प्रकार का यहां पर एम्ब्रियो का एबॉर्शन हो जाता है।
एम्ब्रियो का एबॉर्शन हो गया, जिस वजह से सीड यहाँ पर प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं हो पाता, खास करके उसकी इंटेगुमेंट, इंटेगुमेंट जिससे सीड कोट बन रहा है, तो यहाँ पर जो सीड कोट है वो ठीक से बन नहीं पाता। इस वजह से इसका जो सीड है वो इतना ज़्यादा सॉफ्ट होता है कि हमको खाने में महसूस ही नहीं होता। इवन हमको कई बार दिखता भी है तो हम सोचते हैं कि ये सीड है कि क्या है। आप लोगों ने कई बार देखा भी होगा, ना देखा हो तो आज ही ये कोशिश कर लेना। अंगूर अगर हो तो उनको काट लेना इस तरह से। अब कोई पूछ ले कि अंगूर क्यों काट रहे हो, अंगूर को तो ऐसे भी खा सकते हो, तो बता देना कि सर ने कहा है कि इसके अंदर बीज पाए जाते हैं, और घर वालों की इच्छा हो तो उनको भी बता देना। आप जब अंगूर को काटोगे तो देखोगे इस तरह का वाइटिश पार्ट आपको सेंटर में नजर आएगा, यही है इसका सीड। लेकिन ये प्रॉपर तरीके से डेवलप हो नहीं पाया है क्योंकि इसके अंदर पाई जाती है स्टेनोस्पर्मोकार्पी। खास करके इसका जो इंटेगुमेंट है उससे सीड कोट बना ही नहीं। जब सीड कोट नहीं बना तो हमको हार्डनेस नज़र नहीं आई, और जब हार्डनेस नज़र नहीं आती तो यूजुअली हम, हम तो मोटे मोटे सीड खा जाते हैं भाई। बेर आपने बचपन में खाए होंगे, उनकी गुठली तक फोड़ करके हम लोग अंदर चबा गए, वो तक हमारे पेट ने पचा लिया। ये क्या है, ये तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, पता भी नहीं चलता क्या है, सीड है भी कि नहीं है, होना ना होना एक बराबर है। अक्सर आपने एक सेंटेंस पढ़ा होगा कि भाई सीडलेस, सीडलेस ग्रेप, तो सीडलेस ग्रेप नाम सीडलेस है लेकिन ये कहना गलत है। सीडलेस कह जरूर रहे हैं लेकिन सीड उसके अंदर पाया जाता है, लेकिन वो सीड का होना ना होना एक बराबर है क्योंकि इंटेगुमेंट ठीक से बनता नहीं है और वो हमें महसूस ही नहीं होता। अब तो खैर ऐसा है कि भाई इसकी हमने ऐसी वैरायटी डेवलप कर रखी है जो प्योरली सीडलेस है, मतलब उनके अंदर तो इतना भी नहीं होता। ये जो आप देख रहे हो ना, ये भी नहीं मिलेगा। हो सकता है जो अंगूर आप देखो ट्राई करके तो उसमें आपको ये वाइटिश पार्ट भी ना मिले, मतलब वो प्योर सीडलेस है। आप देखोगे इसकी वैरायटी जब आप पढ़ते हो तो वहाँ पर भी कैटेगरी मिलती है, सीडेड वैरायटी और सीडलेस वैरायटी। हालांकि जो सीडेड वैरायटी है उनमें सीड जैसी कोई चीज़ नहीं होती, वो सीडलेस जैसा ही होता है। तो सीडलेस ग्रेप में सीड होता है लेकिन वो सीड ना होने के बराबर है, तो सीडेड वैरायटी भी सीडलेस ही होती है। तो अब कभी मत कहना कि अंगूर के अंदर बीज नहीं होते, होते हैं और चार चार तक होते हैं। यहाँ पर अगर मैं एडिबल पार्ट की बात करूं तो वो पेरिकार्प और प्लेसेंटा है, याद रखिएगा। इनफ्लोरोसेंस की अगर हम बात करते हैं तो वो है पेनिकल। आगे बढ़ें, अब चलते हैं भाई इसके <coughs> कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज पर। इन दोनों को आप समझिएगा। अंगूर का जो कंजप्शन है, अगर मैं वर्ल्ड लेवल पर बात करूं तो जितना भी अंगूर का उत्पादन हो रहा है उसका 80% से ज़्यादा वाइन मेकिंग में जाता है। शराब जिसकी बनती है, wine, red wine, white wine आपने सुना होगा। तो अंगूर का 80%, ये मैं वर्ल्ड लेवल की बात कर रहा हूँ, इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं वर्ल्ड लेवल पर बात करूँ तो 80% से ज़्यादा अंगूर का उत्पादन जब हो रहा है, जो प्रोड्यूस हो रहा है, उसमें से 80% से ज़्यादा यूज हो जाता है वाइन मेकिंग में, शराब बनाने में। लेकिन अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया के अंदर 75% अंगूर हम फ्रेश कंज्यूम कर लेते हैं। मार्केट में बिक रहे हैं, तोड़ा, गप से मुंह में डाला, चबाया और पेट में, वो फ्रेश हमने कंज्यूम कर लिया। बाकी का जो 25% है उसमें से हम लोग शराब बना लेते हैं और रेजिन बनाते हैं। रेजिन आपने सुना होगा, हिंदी में कहते हैं किशमिश।
एक ड्राई फ्रूट्स की कैटेगरी में आता है। वो किशमिश कैसे बनाई जाती है वो एक अलग लेक्चर में आपको बताएंगे कभी, ठीक। तो यहाँ पर भाई दो टर्म है, एक तो है Viticulture और एक शब्द है यहाँ पर viniculture। इन दोनों में क्या फ़र्क है? अंगूर की जो खेती है, अंगूर की जो कल्टीवेशन है, उसको कहा जाता है Viticulture। The cultivation of grape is called viticulture. अंगूर की खेती जो है, जो भी package of practices हम उसमें करते हैं वो Viticulture है। अब यही Viticulture अगर स्पेशली वाइन मेकिंग के लिए हो, यानी कि अंगूर की खेती आप कर रहे हो किसके लिए, शराब बनाने के लिए, वाइन मेकिंग के लिए कर रहे हो, तो उसको कह देते हैं viniculture। बस इतना सा फर्क है। तो viniculture भी एक प्रकार का Viticulture ही है, बस फर्क इतना है कि Viticulture में हम खेती कर रहे हैं फ्रेशली कंज्यूम के लिए, रेजिन बनाने के लिए, लेकिन अगर वही खेती हम शराब बनाने के लिए, वाइन मेकिंग के लिए कर रहे हैं तो उसको viniculture कहा जाता है। इंडिया के अंदर एक जिला है नासिक, महाराष्ट्र राज्य के अंदर ये नासिक पाया जाता है। कभी जहाँ जाओ तो देखो पचपन से ज़्यादा यहाँ पर आपको वाइनरीज मिलेंगी। एक तरह से हम कह सकते हैं वाइन कैपिटल सिटी है इंडिया की ये। क्या कहते हैं भाई इसको, wine capital city of India. एक और उपाधि दी गई है ग्रेप कैपिटल ऑफ इंडिया। सबसे ज़्यादा अपने इंडिया के अंदर दो मेजर स्टेट हैं, एक महाराष्ट्र है और दूसरे नंबर पर कर्नाटका है। महाराष्ट्र का कोई तोड़ ही नहीं है अंगूर के उत्पादन में, और महाराष्ट्र के अंदर भी नासिक का कोई तोड़ नहीं है। अगर मैं वाइन की बात करूं तो सबसे ज़्यादा वाइन जो है वो नासिक के अंदर बनती है, इसलिए नासिक को wine capital city of India भी कहा जाता है, इसको ग्रेप कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। सबसे ज़्यादा उत्पादन महाराष्ट्र के अंदर नासिक में होता है, तो महाराष्ट्र तो पूरे इंडिया में नंबर वन पर है। आगे बढ़े, आप चलते हैं भाई इसके Nutritional value पर। देखो अंगूर आपने कभी खाए होंगे, ज़्यादा अंगूर खाने से हमारा मुंह जो है वो भले ही वो मीठे हों, लेकिन फिर भी हमारे पेट में थोड़ा सा एक प्रॉब्लम होने लगती है, एक एसिडिटी बनने लगती है, क्योंकि इसके अंदर एक एसिड पाया जाता है, वो है टार्टरिक एसिड, जिससे इसमें खटास होती है और हमारे पेट में जो ऐठन बनने लगती है, जो पेट में गैस जैसी बन जाती है कभी-कभी अंगूर खाने से, वो टार्टरिक एसिड की वजह से होती है। इसके अलावा एक और एसिड इसके अंदर पाया जाता है जिसको मैलिक एसिड भी कहा जाता है, लेकिन एग्जाम के हिसाब से हमेशा टार्टरिक एसिड पर ही क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपका फोकस भी टार्टरिक एसिड पर होना चाहिए। आप कहोगे सर अंगूर मीठे भी होते हैं, तो मीठे होते हैं तो शुगर कौन सी पाई जाती है? उसमें शुगर पाई जाती है फ्रक्टोज। इसके अलावा अंगूर में खुशबू होती है, वो खुशबू होती है मिथाइल एंथ्रानिलेट की वजह से। ये केमिकल का नाम भी आप याद रखना। अच्छा, ये अंगूर आपने कभी खाए होंगे, कई लोग अंगूर को छील के खाना पसंद करते हैं, खास करके जो बुजुर्ग लोग हैं, हमारी दादी खाया करती थी, मुझे याद है अभी भी। तो कई लोगों पर इनके जो छिलके हैं, इनकी जो स्किन है वो भी नहीं खाई जाती। आप कभी खा करके देखना, इसका एक अलग ही स्वाद आता है छिलके के साथ और छिलका उतार करके। तो इसकी जो पतली सी स्किन है उसको जब आप उतार लोगे तो इस स्किन को आप चेक करोगे ना, ये किसकी बनी हुई है, इस पर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसकी स्किन बनी होती है क्यूटिन की। तो याद रखिएगा, इस बेरी की जो स्किन है वो किसकी बनी होती है, क्यूटिन की बनी होती है। अंगूर के अंदर सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक तो पानी ही पानी होता है। आगे बात करें यहाँ पर हम एरिया और प्रोडक्शन की, तो पूरे वर्ल्ड लेवल पर नंबर वन पर तो है चाइना, ठीक है, इंडिया की अगर मैं बात करूं तो महाराष्ट्र, आप मैप में भी देख सकते हैं, महाराष्ट्र नंबर वन पर है। सेकंड नंबर पर कर्नाटका आता है, चाहो तो वो भी लिख लीजिए, लेकिन नंबर दो वाली पोजीशन को कोई याद नहीं रखता, हमेशा नंबर वन को याद रखो। ठीक, तो महाराष्ट्र के अंदर जैसे मैंने बताया नासिक, इसको वाइन यार्ड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। आगे हम बात करें यहाँ पर क्लाइमेट और सॉइल की। देखो अंगूर जो है वो एक सन लविंग प्लांट है, इसको सूरज की रोशनी बड़ी पसंद है, सूरज इसको बहुत पसंद है। ड्राई और हॉट क्लाइमेट सबसे बेस्ट क्लाइमेट माना जाता है। ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो, रेनफॉल ज़्यादा हो, तो वो इसके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता। एक मैं आपको और अच्छी बात बताऊं, कई बार आपने अंगूर मार्केट में देखे होंगे, खरीदे होंगे, तो कई बार उसमें पिंक कलर का पिगमेंट आपको देखने को मिलता है। कई सारे अंगूर में है उसमें गुलाबीपन दिखता है, तो आपको लगता होगा कि भाई ये कोई एक अलग प्रकार की वैरायटी है, इसको खरीद लो, कुछ अच्छा मिल जाएगा खाने को। लेकिन एक्चुअल में वो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। हालांकि नुकसान उसका कुछ नहीं है, लेकिन वो पिंक कलर डेवलप उसमें हो जाता है और वो डेवलप होता है डायअर्नल टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से। दिन और रात के तापमान में अगर 20 डिग्री से भी ज़्यादा का अंतर हो, जैसे मान लीजिए भाई रात का टेम्परेचर पहुंच गया 10 डिग्री सेल्सियस, ये कब का है? रात का टेम्परेचर है, और दिन का टेम्परेचर है मान लीजिए 40 डिग्री सेल्सियस, तो दोनों का डिफरेंस कितना हो गया? 30 डिग्री सेल्सियस का, जो कि 20 से ज़्यादा है। तो अगर डायर्नल टेम्परेचर, दिन और रात का जो तापमान है उसमें अगर 20 परसेंट से भी ज़्यादा का डिफरेंस मिले, सॉरी 20 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा का डिफरेंस मिले, तो एक पिंक कलर का पिगमेंट डेवलप हो जाता है, पिंक पिगमेंटेशन हो जाता है राइपनिंग के दौरान। तो अब से अब बाजार में कभी जाओ तो उसको वैरायटी मत समझ लेना कि भाई ये पिंक कलर है तो वो वैरायटी है, वो वैरायटी नहीं है, वो पिंक कलर इस डायर्नल टेम्परेचर की वजह से आया है। सॉइल की अगर हम बात करें तो ब्लैक क्ले सॉइल ठीक है, इसकी गुड ड्रेनेज हो, उसमें आपको सर क्ले सॉइल बोल रहे हो, ड्रेनेज बोल रहे हो, ये इसकी रिक्वायरमेंट है। पीएच की बात करें तो साढ़े छः से साढ़े सात इसका बढ़िया पीएच माना जाता है। नेक्स्ट हम बात करें इसकी वैरायटी की। वैरायटी देखो, वैरायटी अगर डिटेल में पढ़ना है तो फिर कभी अच्छे से पढ़ाएंगे, क्योंकि इसकी वैरायटी असीमित है, बहुत वैरायटी है और अलग अलग कैटेगरी में है। सीडेड वैरायटी अलग है, सीडलेस वैरायटी अलग है, और रेड वाइन के लिए अलग है, वाइट वाइन के लिए अलग है, जूस के लिए अलग है, अलग अलग स्पेशल पर्पस के लिए है। यहाँ पर मैं आपको ओवरऑल वैरायटी बता देता हूँ जहाँ से क्वेश्चन आने के सबसे ज़्यादा चांस है। सबसे पहली और most important variety Thompson seedless. अगर अंगूर के ऊपर कभी वैरायटी पर क्वेश्चन आया तो ये मान लो नब्बे परसेंट क्वेश्चन यही आएगा, थॉमसन सीडलेस। साठ परसेंट एरिया इंडिया के अंदर, सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट लगभग उससे भी ज़्यादा एरिया अकेला इसी ने कवर कर रखा है। सोचो कितना क्रेज है इस वैरायटी का, थॉमसन सीडलेस का, इतना ज़बरदस्त क्रेज कि पूरे इंडिया में जितना कल्टीवेशन हो रहा है उसमें सिक्सटी परसेंट एरिया तो इसी ने कवर कर रखा है। ये पॉपुलर वैरायटी है, बहुत पॉपुलर वैरायटी है नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया की। एक वैरायटी और है अनाबे शाही, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी है, हैदराबाद की बड़ी पॉपुलर वैरायटी है। ये वाइट सीडेड वैरायटी है। अब देखो ये सीडेड वैरायटी, यानी कि इसमें आपको वो सीड जैसा स्ट्रक्चर नजर आएगा। एक है सरहद सीडलेस, ये आपकी कलर्ड सीडलेस वैरायटी है। कलर होती है, आपने वैरायटी अंगूर देखे होंगे कई बार, आपको दो तरह के अंगूर, एक काले अंगूर होते हैं तो वो कलर्ड वाली यही है। एक आपका है बेंगलोर ब्लू, ये भी कलर्ड सीडेड वैरायटी है, ये सूटेबल है जूस और वाइन मेकिंग के लिए। और भी देखें यहाँ पर काफ़ी वैरायटी है। एक है Perlette variety, Perlette variety commercial cultivar है नॉर्थ इंडिया की। एक है किसमिस वैली, इसके ऊपर लगाइए भाई I am P. जैसा कि मैंने बताया प्रोसेसिंग की बात की कि 75% तक के अंगूर जो हैं वो फ्रेशली हम कंज्यूम कर लेते हैं और बाकी के बचे, कई जगह पर ये डाटा 90% तक भी दिया है कि 90% अंगूर जो है वो हम फ्रेशली कंज्यूम कर लेते हैं। तो ये पता नहीं इंपॉर्टेंट कितना है कि 75% है कि 90% है, ऐसा कोई क्वेश्चन अभी तक नहीं आया। तो मान लीजिए चलो 90% अंगूर जो है या 75% अंगूर जो है वो हम फ्रेश कंज्यूम कर जाते हैं और बाकी के बचे जो अंगूर हैं उनसे हम शराब बनाते हैं और रेजिन बनाते हैं। रेजिन मतलब किशमिश, जो ड्राई फ्रूट है वो बना लेते हैं। तो सबसे अच्छी वैरायटी कौन सी है, ये इससे क्वेश्चन जरूर आ सकता है कि सबसे अच्छी वैरायटी बताइए अंगूर की जो किशमिश बनाने के लिए बढ़िया हो, रेजिन बनाने के लिए बढ़िया हो, तो वैरायटी का नाम है किशमिश वैली, याद रखना। कुछ इसकी म्यूटेंट वैरायटी भी है, जैसे कि लूज परलेट है, मार्बल सीडलेस है। रेड वाइन के लिए, जो रेड वाइन आप लोगों ने नाम सुना होगा, बहुत पॉपुलर है। रेड वाइन के लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी, एक है आपकी पिनॉट नियोर और एक है रूबी एंड। और व्हाइट वाइन के लिए अगर हम बात करें तो वो है सोबियन ब्लांक। जूस के लिए अगर हम बात करें तो बेंगलोर ब्लू है, ब्यूटी सीडलेस है और आपकी अर्का कृष्णा है। ये कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटी है जो जूस पर्पस के लिए है। तो वैरायटी में आपका इतना सफिशिएंट है। अब बात करते हैं प्रोपागेशन की। जैसा कि मैंने बताया कि भाई इसके अंदर सीड तो बन ही नहीं पाते, सीड नहीं बन पाते, और वैसे भी हॉर्टिकल्चर क्रॉप में सीड से कल्टीवेशन करता ही कौन है, ज़्यादातर तो अपन प्रोपागेशन जो वेजिटेटिव मेथड से करते हैं, और यहाँ तो सीड वैसे भी नहीं बन रहा, तो यहाँ पर भी वेजिटेटिव प्रोपागेशन ही होता है। कौन सा है बस वो याद रखना, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और वो है हार्डवुड कटिंग। ठीक है, इसमें जो बेस्ट टाइमिंग माना जाता है प्लांटिंग का वो अक्टूबर का है। स्पेसिंग की अगर हम बात करें तो 1.8 मीटर टू 2.5 मीटर, ये आइडियल मानी जाती है थॉमसन सीडलेस के लिए बोवर सिस्टम में। ये जो है वो आपकी थॉमसन सीडलेस के लिए सबसे बेस्ट है। तो अगर थॉमसन सीडलेस ना भी हो और स्पेसिंग पूछ ली जाए तो आंसर में आपको यही लगाना है, 1.8 मीटर इंटू 2.5 मीटर। बोवर सिस्टम, ये ट्रेनिंग प्रूनिंग के सिस्टम है, ट्रेनिंग के काफ़ी सारे सिस्टम इसमें फॉलो किए जाते हैं, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका बोवर सिस्टम है, जिसको पांडाल सिस्टम भी कहा जाता है। इसकी जो इकोनॉमिक जो रेशियो है वो बहुत अच्छा है, मतलब इससे इकोनॉमिक जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है बोवर सिस्टम के अंदर। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर ट्रेनिंग प्रूनिंग की, तो बोवर सिस्टम जैसा कि मैंने बताया एग्जाम के हिसाब से बहुत ज़रूरी है। Bower system of the training, ये मोस्ट एडप्टेड मेथड है इंडिया के अंदर। इसको हम लोग परगोला और पंडाल सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। नॉर्थ इंडिया के अंदर और साउथ इंडिया के अंदर प्रूनिंग जो है वो दो बार की जाती है। नॉर्थ इंडिया के अंदर एक बार और साउथ इंडिया के अंदर दो बार। नॉर्थ इंडिया के अंदर जो प्रूनिंग होती है उसको विंटर प्रूनिंग कहते हैं, क्योंकि वो सर्दियों के मौसम में होती है और वो फ्रूटिंग के लिए की जाती है।
तो नॉर्थ इंडिया के अंदर प्रूनिंग एक बार होती है, वो भी विंटर में, दिसंबर से जनवरी के टाइम पर। और साउथ इंडिया के अंदर प्रूनिंग बेसिकली दो बार होती है, एक विंटर प्रूनिंग, एक समर प्रूनिंग। जो विंटर प्रूनिंग होती है ना, उसको फॉरवर्ड प्रूनिंग भी कहते हैं, ये फ्रूटिंग के लिए की जाती है। और जो समर प्रूनिंग होती है इसको बैक प्रूनिंग भी कहते हैं, ये वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए की जाती है, ये आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद हम बात करें हार्वेस्टिंग, राइपनिंग के कुछ सिम्टम्स बताइए, कैसे पता करें कि भाई हार्वेस्टिंग स्टेज आ चुकी है। एक तो भाई वैक्सी लेयर, जो अंगूर की बेरी है इनके ऊपर एक वैक्सी लेयर सी आ जाती है, ये राइपनिंग के टाइम पर आती है। इसके अलावा इसकी जो इजी डिटैचमेंट है, मतलब इसको स्टेम से आप तोड़ोगे बहुत आसानी से टूट जाएगा पुलिंग से, ठीक है। इसके अलावा इसका जो टेस्ट है वो खट्टे से मीठा हो जाएगा। ये ब्रिक्स, ये याद रखना 18 से 20 डिग्री ब्रिक्स, ये इंपॉर्टेंट पैरामीटर है इसके पकने का। स्टोरेज की अगर हम बात करें 0 से 1 degree Celsius, 90 to 95 degree Celsius relative humidity, not Celsius, percentage relative humidity. Normally अगर हम बात करें तो एक ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर 4 से 5 दिन तक हम रख सकते हैं। लॉन्गर पीरियड के लिए रखना है तो 0 से 1 डिग्री सेल्सियस पर 90 से 95% रिलेटिव ह्यूमिडिटी पर रखिए, लॉन्ग पीरियड के लिए आप इसको स्टोर कर पाएंगे। प्रोसेसिंग जैसा कि मैंने बताया 75%, कई किताबों में जो 90% भी दिया है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा नहीं है। 75% या 90% तक जो, अ, प्रोड्यूस्ड ग्रेप्स हैं उनको हम फ्रेशली ऐसे ही कंज्यूम कर लेते हैं, कोई प्रोसेसिंग नहीं करना, लाओ भाई हम तो ऐसे ही खा लेंगे। और बचा कुचा जो है उसकी हम लोग वाइन बनाते हैं, रेजिन बनाते हैं। अब वाइन कैसे बनाते हैं <laughs> इसके ऊपर चर्चा करेंगे कभी, कैसे बनाई जाती है। रेजिन के ऊपर मैं आपको ज़रूर एक अलग से लेक्चर बना करके दूंगा कि रेजिन कैसे बनाया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके डिसीज़ की, डाउनी मिल्ड्यू। अरे भाई देखो डाउनी मिल्ड्यू कितनी बड़ी डिसीज़ है। डाउनी मिल्ड्यू आपने एक नाम सुना होगा, बॉर्डेक्स मिक्सचर फंजीसाइड। वो बॉर्डेक्स मिक्सचर की खोज ही बेसिकली इस डाउनी मिल्ड्यू के लिए हुई थी, ठीक। तो डाउनी मिल्ड्यू का याद रखना, कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, प्लाज्मोफोरा विटिकोला, मेजर डिसीज है। एक है पाउडरी मिल्ड्यू, पाउडरी मिल्ड्यू का कॉजल ऑर्गेनिज्म है अंकिन्यूला निकेटर। ये दोनों डिसीज आप याद रखना। ऐसा सच कोई खास ज़्यादा डिसीज इसमें है नहीं, ये दो इंपॉर्टेंट डिसीज है, एंथ्रेक्नोज भी है, पर रहने दो उसको। और ऐसी हम बात करें इंसेक्ट की, दो इंसेक्ट हैं इसमें, एक थ्रिप्स है एक फ्लिया है, बस ये याद रखना। थ्रिप्स का साइंटिफिक नेम आप याद रखना और एक फ्ली बीटल का साइंटिफिक नेम याद रखना। इसका है रिफीफोरोथ्रिप्स क्रिउंटेटेसस। <laughs> बच्चों को एक वो कार्टून है उसमें ये आप सुना होगा, बड़ा पता नहीं किसने बनाया अजीब सा, उसमें एक कार्टून जो है वो रट्टा मार रहा है और रट्टा मार रहा है एक इंसेक्ट का नाम, नाम क्या है, आर आर्मीजेरा, आर्मीजेरा करके ही है, Helicoverpa armigera, Helicoverpa armigera, Helicoverpa armigera. वो सच्ची है, वो सही बनाया है किसी ने। ये साइंटिफिक नेम जो है ना, ये रट्टा ऐसे ही मारते हैं बच्चे। हॉस्टल में चले जाओ, जब अगले दिन मिड टर्म हो या एग्जाम हो, तो जो गैलरी होती है ना हॉस्टल की, उसमें ऐसे रट्टा मारते हुए देखेंगे, armigera armigera armigera, Helicoverpa armigera, Helicoverpa armigera. तो आप भी रट्टा मारिएगा, रिफी फिफी फोरा थ्रिप्स क्रिंटेटस, रिफी फिफी फोरा थ्रिप्स क्रिंटेटस, ऐसे याद करना, ठीक है। इसको रट्टा मारते रहिए।
नेक्स्ट हम बात करें इसमें फिजियोलॉजिकल डिसर्ट, एक है इसमें हैंस एंड चिकन डिसीज जो बोरॉन डेफिशिएंसी से होती है। एक है इसमें बेरी और ब्लॉसम, या तो बेरी ड्रॉप लिखा होगा या ब्लॉसम ड्रॉप लिखा होगा, वो इम्प्रॉपर पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन की वजह से होता है। ठीक है, इतनी जो बातें आपको अंगूर के बारे में बताई हैं ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, इतना आप याद रखिएगा।